Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, welcome you all in today's Hindu news analysis. So prior getting the details, let's have a sneak peek what is important for us in today's The Hindu. जिन्होंने आज का द हिंदू देखा होगा उनको लगा होगा अरे आज तो दो ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। अरे ऐसे कैसे, शशांक सर इज हियर, दो इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। और एक टॉपिक तो ऐसा है ना जो मैं बहुत टाइम से आई वाज पर्सनली वांट कि ये होना चाहिए यार, ये आ क्यों नहीं रहा है न्यूज में, और वो आ गया। And it gave me an opportunity कि मैं उसे लिंक कर पाऊँ कहीं ना कहीं से, और शिवसेना से उसको लिंक करेंगे। And I am just telling you कि इसको पॉलिटिसाइज ना करो प्लीज, शिवसेना से लिंक करेंगे। और क्या महाराष्ट्र में जो हुआ है ना, वो जून जुलाई में हुआ था ना, मैं तुम्हें वो अक्टूबर में दिखा दूंगा। हाँ, ये अक्टूबर की जो जून जुलाई की चीज अक्टूबर में कैसे लाई जाती है, आई टेल यू। और कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हंगर इंडेक्स, ठीक है। तो चलते, तो चलिए शुरू करते हैं, right. First is very important, the hunger index is out, India in serious category at rank 107, right. 107 India की रैंक आई है आउट ऑफ 121। इतने CLAT में मार्क्स आ जाए तो, तो मजे ही आ जाए, राइट। चलिए, तो वो मजाक करने की बात नहीं है, बट ये एक सीरियस एस्पेक्ट है, ठीक है। फोर्टीन पेज नंबर पे ये मिलेगा, सबसे ऊपर में ये कटाई है। INS Arihant carries out the key missile test, page number 1 पे तो नहीं है आई गेस, ये 17 पे मिल जाएगा, 17 और 14 पे, तो ये फिगर आउट कर लीजिएगा थोड़ा सा, इतना तो कर ही सकते हैं न्यूज़पेपर के साथ। बट ये आईएनएस अरिहंत के साथ दो तीन चीजें इंडिजीनियस और भी ऐड करेंगे, है ना। चलिए, IBSAMR है, इसे हम मालाबार से कनेक्ट कर लेंगे। कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया है इसको। ईस्ट एशिया समिट लग रहा है ना, ये पेपर में नहीं था, ये पीआईबी में था, press information bureau. And the last but not the least, that is the electoral bonds. यही टॉपिक मैं चाह रहा था कि ये किसी दिन तो न्यूज़पेपर में लाओ, ताकि मुझे अपॉर्चुनिटी मिले कि वैसे दो तीन एस्पेक्ट्स में कवर कर पाऊं। तो बने रहिए लास्ट तक, बहुत मजा आने वाला है आज, राइट। चलिए let's start. Global hunger index, ये इंडिया यहाँ पर है 107। बताइए पाकिस्तान तक की 99 और 98 है ना। Afghanistan the war torn country, that is also, ये पहली लाइन है न्यू द हिंदू में, the war torn India is behind the war torn country that is the Afghanistan. तो ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, तो देखेंगे क्या होता है और किस तरह से हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में क्वेश्चन बनेंगे। तो सबसे पहले आप इस चीज को याद रखेंगे कि ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। तो सर ये सीरियस इसीलिए है कि, कि 107 में आया है? नहीं, ये इसीलिए सीरियस नहीं है क्योंकि 107 में आया है, ये इसीलिए सीरियस है बिकॉज ये सीरियस के कैटेगरी में आया है। तो हम लोग कैटेगरी के भी ऊपर ध्यान देंगे। ध्यान से पढ़ना, यहाँ क्या लिखा है, सीरियस कैटेगरी। और मार्क्स कितने मिले, 29.1। ये सेपरेटर लगा, ये 1 नहीं है, 29.1, तो उसको भी फोकस करेंगे कि सर क्या होते हैं मार्क्स। एक रेंज होता है 0 टू 100। ये देखो यहाँ लिखा है low, moderate, serious, alarming, extremely alarming. तो ये डेटा आपको याद नहीं करना है, this is not much demanding कि ये डेटा याद नहीं होगा, बट आगे जो मिलेंगे फैक्ट्स वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है when it comes to the CLAT, AILET और एनी लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन। और CLAT का तो फेवरेट रहा है ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को कर लेना, ठीक है। 107 ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रैंक है 2022 out of 121। Global Hunger Index is a tool for comprehensively measuring and tracking hunger at global, regional and national level, right? It is prepared jointly by, ये important है, ये aspect बहुत important है, and in the upcoming time I'll be asking question on the passage based, right? Passage or you can say statement based option, and I want कि वो सारे सही हो, क्योंकि अगर आप स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पे पकड़ बना ली ना आपने, कुछ नहीं है फिर CLAT, राइट? क्योंकि statement based question are the concept questions. ये ज्वाइंटली किया गया था, आयरिश एड एजेंसी है एक, कंसर्न वर्ल्ड वाइड, एंड एक जर्मन ऑर्गेनाइजेशन है वेल्थ हंगर लाइफ। तो एक और दो ये दोनों मिलते हैं तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स बनता है और मेरा सुर तुम्हारा एक हो जाता है, 107 रैंक आ जाती है, राइट। ये आप लोगों ने सुना होगा ये एड, मेले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, है ना। ये बहुत पुरानी एड है, नेशनल पे आती थी। Concern world wide and wealth hunger life, ये दोनों मिलते हैं तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स बनता है और हमारे और आपके सुर एक हो जाते हैं और इंडिया की रैंक हो जाती है 107। Global hunger index score is calculated on 100 point scale, reflecting the severity of hunger, where 0 is the best score, no hunger, and 100 is the worst. ठीक है, तो ये काफी इंटरेस्टिंग बात है ना कि 0 इज द बेस्ट, ठीक है, 0 इज द बेस्ट, ये बहुत अच्छी बात भी है कि 0 इज द बेस्ट, 0 जिस नंबर के पीछे लग जाता है भाई कमाल कर देता है, है ना। तो ये इस तरह से चलता है कुछ इस तरह से आप नोट्स बना सकते हैं। 0 टू 100 मार्क होता है, ये वर्स्ट का साइन है और ये बेस्ट का साइन है, ठीक है। इंडिया का स्कोर अभी स्टार्टिंग में देखा 29.1 है, सीरियस कैटेगरी में इंडिया आता है। Countries are divided into 5 categories on their score, low, moderate, serious, alarming, extremely alarming, right. तो अभी हम लोगों ने पीछे जैसे देखा है वो इमेज पे there is nothing to discuss, but ये चीजें आपको याद होनी चाहिए कि सर ये एग्जैक्टली कितनी कैटेगरीज में डेवलप होता है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड थिंग, ये दोनों सुर मिलते हैं तो हमारा सुर बनता है 107 का, ये याद रखना है। तो ऐसे ऐसे थोड़ा सा ना क्रिएटिविटी ला करके काम करनी है मैं, तो चीजें याद रहेंगी। 29.1 नहीं तो यही चीजें मोनोटनस लगती हैं। Even when I use to learn these things ना, वो मुझे भी मोनोटनस लगती थी कि क्या यार ग्लोबल हंगर इंडेक्स 107, तो बहुत सारे इंडेक्स होते हैं, एक तो अकेला ग्लोबल हंगर है नहीं, बहुत सारे आएंगे। पासपोर्ट इंडेक्स है आपके सामने, पढ़ लीजिएगा पासपोर्ट इंडेक्स भी। तो वहां पर ना फिर आसानी होती चीजें बनाने की, अच्छा ये दोनों मिलेंगे तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी 29.1 यानी 107 रैंक आउट ऑफ 121, और ये कैटेगरीज है, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है और हमारे लिए इसमें।
Global hunger index scores are based on the values of four component indicators. इस इंडिकेटर्स को एक बार देख लीजिएगा because you can expect question statement wise. और ये मेरे से तो जरूर एक्सपेक्ट करना कि I can give you the question on the basis of statement wise. वो पाँच क्वेश्चंस होते हैं जिनका आप लोग स्कोर नहीं बताते हैं, बहुत कम लोग ही बताते हैं। फोर आउट ऑफ फाइव डॉलूजन, just hats off to you कि आप डेली स्कोर बेसिस पे बता रही हैं। It is very nice and it is expected from all the viewers कि आप लोग स्कोर बताइए। यार क्या होगा, वन आउट ऑफ फाइव आएगा, एक तो आया, एक तो आया, ट्वेंटी परसेंट तो हो एटलीस्ट, इंप्रूव करने के चांसेस तो हैं। कौन प्रॉब्लम हो रही है यार, ये तो कंपटीशन है। एंड आई रिकमेंड राइटिंग क्योंकि पता चले कौन कितने पानी में, it is very necessary, right. चलिए आगे देखते हैं। अंडर नरिशमेंट के बेसिस पे child stunting and child wasting and child mortality, इन सब के डेफिनेशंस यहाँ पर लिखे हुए हैं। कैलोरी इंटेक का प्रॉब्लम होता है चाइल्ड स्टंटिंग में, जो पाँच साल के से छोटे बच्चे होते हैं उनकी हाइट कम पड़ जाती है, right. Child wasting acute under nourishment child होता है। चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट के भी बेसिस पे होता है। कल हम लोगों ने फर्टिलिटी रेट का भी प्रॉब्लम देखा था, तो वहाँ से थोड़ा बहुत सा लिंक कर लेना, राइट। उस आर्टिकल को पढ़ ही लिया होगा आई गेस आप लोगों ने अभी तक। तो ये चार बेसिक इंडिकेटर्स हैं, four indicators plus five categories plus rank कितना है प्लस स्कोर कितना है और किसका सुर मिलता है इसमें दोनों लोगों का, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो हम लोगों ने अभी तक डिस्कस कर लिया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। INS Arihant carries out की मिसाइल टेस्ट। ये आपका आईएनएस अरिहंत है, but prior getting into the Arihant I want you to add this topic with Zorawar, Zorawar से ऐड कर लेना, plus INS Vikrant plus INS Vikramaditya, right. तो आईएनएस विक्रांत, विक्रमादित्य और जोरावर ये सारे न्यूज में रहे हैं रिसेंटली, तो आई एक्सपेक्ट कि आप करेंगे इसको। और विक्रांत विक्रमादित्य के बारे में जब हम बात कर रहे थे तो हम लोगों ने देखा कि कैसे उसकी टेक्निकलिटीज को भी देखा कि कैसे टेक ऑफ होते हैं फ्लाइट्स, उनको क्या बोला जाता है, what are the effects and after effects. इसमें एक चीज और जो मुझे यहाँ पे क्लिक हो रही है वो है नेवी डे। नेवी डे देख लीजिएगा कब होता है, plus navy flag plus Modi ji ने जो किया है वो चीज। नेवी फ्लैग में मोदी जी ने क्या चेंजेस किए हैं, उसमें क्या ऑक्टागोनल डाला है, वो शिवा छत्रपति शिवाजी से लिंक होता है। तो ये सारे लिंकेजेस टॉपिक है इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट से। तो एक दो तीन चार पांच, एक टॉपिक पाँच लिंक, तो इस तरह से हो गया ना ये एक अरिहंत वन टू थ्री फोर फाइव, कम नहीं है, बहुत है। केवल इसको डाइवोर्स करना कि अरिहंत केवल पढ़ लेना काम खत्म, ये बहुत बड़ा मिस्टेक है। तो इसको इसके साथ लिंक कर लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें countries first ballistic missile nuclear submarine है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूक्लियर सबमरीन। और जब भी ये न्यूक्लियर वर्ड मुझे याद आता है या जब हम देखते हैं तो मुझे एक ही प्लांट याद आता है, that is ज़ैफ्रोजैजिया, इसकी स्पेलिंग माई बैड देख लीजिएगा थोड़ा सा, maybe I have mistaken that. Zaporizhzhia nuclear power plant in Ukraine. और यूक्रेन की बात आती है तो रशिया ने जो वो फोर पॉइंट्स कैप्चर किए हैं वो, और ज़ैफ्रोजैजिया में एक रिवर है डिनाइपर रिवर, राइट। तो ये एक वर्ड से, एक पर्टिकुलर न्यूक्लियर वर्ड से हम लोगों ने एक नया कॉन्सेप्ट निकाल दिया। तो that is the beauty of Current Affairs, right. अब अगर ये तभी हो पाएगा जब आप डेली पढ़ रहे हो, कैप्सूल खाएँगे तो नहीं होगा ये। चलिए आईएनएस अरिहंत पे आते हैं। आईएनएस अरिहंत ये सबमरीन है, nuclear submarine, carried out a successful launch of a submarine launch ballistic missile SLBM। ये टर्म याद रखिएगा, अभी एक दो मिनट में काम आने वाला है। On Friday validating India second strike nuclear capability, right. ये कमीशन कब हुआ था? 2016 में। INS Arihant is presently armed with, ये इसको आप इसमें कौन सा आर्म है अभी? के फिफ्टीन एस एल बी एम, और इसकी रेंज है 750 किलोमीटर। जब अपडेट आएगा तो आगे अपडेट पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्लास होगा कौन सा? INS Arighaat is reported have been launched in 2017 and is said to have been undergoing sea trials. अब इसके ट्रायल्स चल रहे हैं, एक के ट्रायल्स कंप्लीट हो गए तो पता है कौन सा आर्म लगा है, क्या रेंज है, दूसरे के नहीं हुए तो नहीं पता है। आईएनएस अरिहंत, अरिघात, विक्रमादित्य, विक्रांत, न्यूक्लियर, कितने टॉपिक्स कनेक्ट हो रहे हैं और कनेक्ट करूँ, जोरावर, राइट, और कनेक्ट कर दे नेवी, और कनेक्ट करे नेवी फ्लैग, नेवी फ्लैग के बाद छत्रपति शिवाजी। तो इतनी सारी चीजें हैं, कैसे नहीं याद रह सकता है कोई चीज। एक और कनेक्शन दिखा देते हैं इसमें। इन मोदी जी ने जब नेवी फ्लैग को चेंज किया तो उन्होंने क्या कहा था कि हम ब्रिटिश लेगेसी को चेंज कर रहे हैं, हमें नहीं चाहिए ब्रिटिशर्स, ठीक है, नहीं चाहिए ब्रिटिशर्स, अच्छी बात है, हमारा सिलेबस क्यों पढ़ा रहे हो मोदी जी, ठीक है, कर लेना दिसंबर के बाद, चलिए उनको तो अभी करना है। तो जब इन्होंने बोला कि हम लेगेसी हटा रहे हैं तो एक वर्ड आप लोग के माइंड में आ ही जाना चाहिए, राजपथ। राजपथ का नाम बदल के क्या किया गया? कर्तव्य पथ। अब कर्तव्य पथ जब नाम है तो 1911 का दिल्ली दरबार, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का होलोग्राम और सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। तो अगर इतनी सारी चीजें एक बार में लिंक नहीं कर पा रहे हो तो there is something going on that you need to work on, right. यहाँ पे कुछ तो चल रहा है जिसपे आप फोकस नहीं कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एस एस बी एन क्या चीज है। ये S S B N exactly क्या चीज है ये देखते हैं। The S S B N is a hull classification symbol of nuclear powered ballistic missile. Obviously ballistic missile है, ये तो नहीं याद रख लो, बहुत है बैलिस्टिक और ये nuclear. Operation of the SLBMS form the SSBN are under the purview of Strategic Forces Command, which is part of India's Nuclear Command Authority, और submarine launch ballistic missile इसका फुल फॉर्म है। Family of indigenously developed submarine launched ballistic missile by Doctor APJ Abdul Kalam. और आज इनका बर्थडे भी है, आज इनका बर्थडे है और इनको क्या कहा जाता है? मिसाइल मैन।
right? Missile man जो चिल्ड्रंस के one of the favourite person थे, इंडिया के एक्स प्रेसिडेंट रह चुके हैं, तो एक थोड़ा सा ट्रिब्यूट तो इनके लिए भी बनता है। तो just respect that very particular person जिन्होंने इंडिया को न्यूक्लियर के फील्ड में इतना आगे लेके गए, मिसाइल मैन जिनको कहा गया, स्टूडेंट्स का फेवरेट दो, and he got heart attack at the student place only, university में जब वो लेक्चर दे रहे थे। इट्स वेरी बैड कि इंडिया ने इतने बड़े हस्ती को खो दिया, और रामेश्वरम में इनका जन्म हुआ था। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, राइट। तो चलिए आगे देखते हैं क्या है। और इतने सारे लिंक को नहीं भूलना, पीछे जो बोला है जो लोग को कंफ्यूजन हो रहा है जस्ट मेंशन कि सर यहाँ पे कंफ्यूज हो गए हम, कंफ्यूज आ गए, तो कंफ्यूज आ गए तो यहाँ पे लिख देना कि हाँ सर प्रॉब्लम हो गया इस पर्टिकुलर सेक्शन पे, बता देना आगे। तो नेक्स्ट टाइम पे when we will be discussing I will make a complete map. तो वो कंप्लीट है, सफिशियंट है, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा है और बहुत बार पढ़ा है, राइट। एक न्यूक्लियर थिंग से बहुत चीज़ें वो निकल सकती हैं, जोरावर निकल सकता है, इस मिसाइल से बहुत सारी चीज़ें निकल सकती हैं जो हम लोगों ने अभी देखा भी, राइट। और, और क्या देखा, और इंडिजीनियस भी देखा कि इंडिजीनियस है, और एक चीज़ देखा राजपथ और कर्तव्य पथ को भी देखा। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है जिनको आपको फोकस करना है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट हमारे लिए यहाँ पर है is about the S L B M only. ये के फिफ्टी फाइव है, के फिफ्टीन है जिसके बारे में अभी हम लोगों ने देखा। के फिफ्टीन का नाम है Sagarika, which has a range of at least seven fifty kilometres, पीछे से ऐड कर लेना है। India also developed a K four missile of the same family and इसकी रेंज है thirty five hundred kilometre. The missile was tested at predominant range of the, obviously ये बे ऑफ बंगाल में ही होगा, चेक कहीं और तो करोगे नहीं, ये we are not the North Korea है, जापान के ऊपर से निकाल दिया मिसाइल, ऐसा बिल्कुल नहीं करते हम। We are the peace loving nations और यूज ऑफ फर्स्ट फोर्स हम लोग बिल्कुल फॉलो नहीं करते। बताइएगा यूज ऑफ फर्स्ट फोर्स मैंने किस कॉन्टेक्स्ट में बोला है, राइट। चलिए, और क्यों मैंने ये चीज़ आप लोग पे छोड़ा है, क्योंकि हम लोगों ने जब डॉनबास और ज़ोफ्रेज़िया पढ़ रहे थे, जब न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में पढ़ रहे थे, जब सी टी बी टी पढ़ रहे थे, C T B T, C T B T, आधे लोगों की सी टी बी टी ऐसी गुल हो गई होगी जो नहीं पढ़ रहे होंगे, सी टी बी टी और N P T, nuclear proliferation treaty और कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी। जब हम लोग ये पढ़ रहे थे तो मैंने एक वर्ड यूज किया था, यूज ऑफ फोर्स या यूज ऑफ फर्स्ट फोर्स हम लोग नहीं करते हैं, तो इसका किस सेंस में मैंने यूज किया है बताइएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Next is regarding the I B S A M A R. इस पर्टिकुलर चीज को अभी रिसेंटली डिस्कस हुए एक टॉपिक से आप लिंक कर लीजिएगा, दैट इज, इस टॉपिक का नाम बड़ा अच्छा है, मलाबार, मलाबार एक्सरसाइज। ये किन कंट्रीज के बीच हुआ है बस ये बता दीजिए, किन कंट्रीज के बीच हुआ है ये बता दीजिएगा। It is important question, that's why I am saying again and again.
चलिए देखते हैं ये क्या है, ये आखिर इब्समार सेवन, तो सेवेंथ एडिशन है इब्समार सेवन, इसलिए सेवन बोल रहे हैं। वाज हेल्ड एट पोर्ट, किस पोर्ट पे हुआ है ये? Port Gqeberha, also known as Port Elizabeth, South Africa, right. It is jointly multinational marine time exercise है। मल्टीनेशनल कौन सी एक्सरसाइज? मरीन टाइम, वो भी मरीन टाइम एक्सरसाइज है, दैट इज द मलाबार, जिसके बारे में मैंने अभी जस्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा। ये किसके बीच है? इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका। इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका। कैसे याद होगा सर ये? क्या नाम है? I B S A M A R, India, Brazil, South Africa. कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इसको जो देख रहे हो तो मलाबार का भी बता ही देना, अभी तक आंसर आ जाना चाहिए आप लोगों का कि भाई क्या है ये मलाबार, किस कंट्रीज के साथ है एक्सरसाइज, क्योंकि ये भी एक नेवी एक्सरसाइज है और वो भी एक नेवी एक्सरसाइज है। The objective of exercise is to include strengthening maritime relations. देखो पानी में क्यों एक्सरसाइज करोगे? Maritime relations, export, import, security, international, national security, इसी पर्पज से होते हैं। तो ये आप पढ़ सकते हो, नहीं भी पढ़ सकते हो, मैंने बता दिया, इतनी छोटी सी बात याद रखोगे काम हो जाएगा, फालतू की चीजों से बचोगे। Indian Navy was represented in it by the guided missile frigate INS Tarkash और चेतक हेलीकॉप्टर। चेतक हेलीकॉप्टर देखा होगा आप लोगों ने, बड़ा छोटा सा होता है, खिलौना टाइप का लगता है देखने में, है ना, आप लोगों ने देखा होगा, वो, वो कवर्ड होता है शीशे के टाइप का। चेतक देखना बड़ा इंटरेस्टिंग है वो, मैं खिलौना इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो उसे डिपेक्ट भी होता है। Even when I saw in the real तो वो वैसे ही लगा था मुझे भी दूर से। तो देखिएगा एक बार, आ, चेतक हेलीकॉप्टर गया था यहाँ पे। कहाँ गए थे ये? पोर्ट गकीबेरा गए थे, जो कि साउथ अफ्रीका में हो रहा था, इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका के बीच में, है ना। और तीन बहुत इंपॉर्टेंट इंडिया के पार्ट्स, नेवी के पार्ट्स गए, that is I N S Tarkash, Chetak helicopter और मार्कोस स्पेशल फोर्सेस, जैसे होता है ना पैरा एसएफ लैंड पे, वैसे ही पानी में होते हैं मार्कोस, राइट। इन्हें भूत आर्मी बोली जाती है, जिनको कोई नहीं जानता कि ये कब कहाँ से निकल आएंगे। तो ये है मार्कोस, चेतक और तरकश, ये तीनों गए थे यहाँ पर इस एक्सरसाइज में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, the first edition of IBSAMR naval exercise war organised in 2008। और जब हम लोग क्या पढ़ रहे थे, मलाबार, मलाबार, तो मलाबार कब हुआ था? 1992 में, बिटवीन इंडिया एंड यूएस। अब तो बता दो, दो स्टेट कंट्रीज बता दिए, दो ही बताने हैं, चार थे, और उनके बीच का एक ऑर्गेनाइजेशन बनता है जैसे sco बनता है। तो बताइएगा यहाँ पर, Goa hosted the fifth edition IBSMR during year 2016. Previous edition of IBSMR 6 was conducted off Simon's Town, South Africa. तो अगला इंडिया में होगा, समझ जाओ। साउथ अफ्रीका अभी कहाँ हो रहा है? साउथ अफ्रीका। अब प्रीवियस भी साउथ अफ्रीका नहीं किया था, हाँ देख लो कब होगा इंडिया में। 2016 गोवा में इंडिया में हुआ था, that was the fifth edition and first edition was in 2008। ये जब 2008 बोलते हैं ना, तो यहाँ पर एक चीज याद आ रही है मुझे, 2008।
2008 में इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी। क्राइसिस, इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद sco जो था, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी एनुअल मीटिंग स्टार्ट हो गई थी। ये डेट इसीलिए इंपॉर्टेंट है। जब मैंने I was TEACHING about SCO, when we were discussing about SCO, तो हम लोगों ने ये चीज़ उस समय मॉनिटर की थी। तो ये देख रहे हो कैसे एक छोटा सा डेट, एक छोटा सा नाम, एक छोटा सा टर्म, उसे एक पूरा कॉन्सेप्ट बना देते हैं। दैट्स वाई आई से कि ये सेशन इंपॉर्टेंट है। फिर भी नहीं समझते हो क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ये सेशन ऐसी थोड़ी ना चल रहा है कि हाँ सर बस आए Current Affairs बता दिया क्या है आज के निकल लिए। नहीं, जब आज अगर आप 2008 पढ़ रहे हो ना, मैं अक्टूबर में लेके चला जाऊंगा, सितंबर में लेके, अगस्त में लेके। और अभी देखा आप लोगों ने कि कैसे हम लोग कहाँ चले गए थे, दिल्ली दरबार पे 1911 लेके चले गए, तुम अगस्त की बात कर रहे हो, है ना। तो वो थोड़ी थोड़ी चीज़ें देखनी है। अब जो लोग PDF डाउनलोड कर लेते हैं डायरेक्टली, राइट, उनको कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है। डिस्कशन का पार्ट बनोगे, एक्स्ट्रा मिलेगा। And it is my guarantee कि CLAT आपके इसी कहीं ना कहीं से पेपर से घूमते हुए मिलेगा। जिन लोगों ने सैंपल पेपर अटेम्प्ट कर लिए हैं दोनों, उनको अभी तक पता लग गया होगा how helpful this session is और वो सैंपल पेपर में कैसे हेल्पफुल हो रहा है। और लग रहा होगा सर सैंपल पेपर में हो रहा है ना, एग्जाम में क्या होगा? Dude, we are reaching to the minds of the CLAT paper maker. वो पेपर बनाने वाले कौन है? जो पेपर बनाएंगे वही सैंपल पेपर बना रहे हैं। उनको भी तो आइडिया है ना कि क्या चल रहा है दुनिया में, क्या चल रहा है मार्केट में। और हमारा जो डिस्कशन होता है वो सेंट्रिक नहीं होता है एक हाँ आईएनएस विक्रांत बस यही बताएंगे और कुछ नहीं। नहीं, जब आईएनएस विक्रांत बता रहे हैं तो विक्रमादित्य को भी आना पड़ेगा वहां पे, सबमरीन्स को भी आना पड़ेगा, न्यूक्लियर को आना पड़ेगा। और जब न्यूक्लियर आ रहा है तो रशिया को भी आना पड़ेगा, यूक्रेन को भी आना पड़ेगा, डॉनबस, डेनाइपर, ज़ेफ्रोजेजिया सब आना पड़ेगा। इंटरनेशनल जो आपका अलायंस है, न्यूक्लियर अलायंस, उसको भी आना पड़ेगा, सीटीबीटी आना पड़ेगा और एनपीटी आना पड़ेगा। एक कॉन्सेप्ट से कितने टॉपिक्स निकालते हैं that I will show you, and this is how the beauty of this session, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या न्यूज है हमारे लिए? East Asia Summit. These are the members of South Eastern nation, right? East Asia Summit, leaders of Eastern Naypyidaw, Myanmar on November 2, 12, 13. ये तब का है और ये कंट्रीज है और ये किस तरह से ये मैप में बड़े अच्छे तरीके से शो किया गया है कि क्या-क्या कंट्रीज हैं इसमें। साउथ कोरिया, जापान, वियतनाम, जो एशिया के ईस्ट पार्ट में है ना, वही ईस्ट एशियन समिट होता है, राइट। ये कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। ये मान लो एशियन कंट्रीज है और इसके ईस्ट में इतने सारे कंट्रीज हैं आपके। ये सबसे बड़ा इनका दिख रहा है रशिया, फिर भी इन्हें चाहिए यूक्रेन, है ना। चलिए तो आगे देखते हैं ईस्ट एशिया समिट में हमारे लिए क्या है। India participated in the sixth East Asia Summit education ministers meeting. अब एजुकेशन के रिगार्डिंग था ये, और कहाँ हुआ? हनोई, वियतनाम में। About East Asia Summit is Indo Pacific premier forum for strategic dialogue established in 2005। 18 members, जितने भी कंट्रीज के फोटो देखे वो सारे मेंबर्स हैं। ज्यादा कंफ्यूजन, एक बार फोटो देखो ज्यादा जल्दी याद होंगे, ये 18 ऐसे नहीं याद होंगे।
Ten ASEAN countries along with Australia, China, India, Japan, New Zealand, Republic of Korea, Russia and the US. ये <clears throat> बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पर, इसकी ब्यूटी आप नहीं समझ पा रहे हैं। Ten ASEAN plus eight others. तो सर क्या बस इतना पढ़ना है? नहीं नहीं, ये अभी तो स्टार्ट हुआ। देखो आसियान के मेंबर्स कितने हैं, आसियान कब फॉर्म हुआ, आसियान के डायलॉग कब हुए, ये देख लेना एक बार साथ में, हो जाएगा क्लियर। आसियान के साथ साथ ईस्ट एशिया भी कवर हो गया है ना। तो इस तरह से चीजों को पढ़ो लिंक करके आपस में, एक चेन बनाना है हमें। हमें एक देखो, जब CLAT पेपर देखना, अभी एनालाइज करना, <clears throat> CLAT पेपर जब बना रहा है ना तो वो एक कॉन्सेप्ट पे पेपर बनाता है और वो कॉन्सेप्ट पे तुम्हें कहीं भी घुमा सकता है, इज अप टू देम। अब जब वन लाइनर होता था तो एक ही क्वेश्चन आते थे, ऑप्शन चार होते थे, टिक मार दो, वो केबीसी होता था पचास क्वेश्चन का। लेकिन अब वो केबीसी वाला गेम नहीं है, अब कॉन्सेप्ट का गेम है, है ना। तो ईस्ट एशियन समिट, एशियान से जोड़ लेना, आसियान के कंट्रीज भी यहाँ पे लिखे हुए हैं, कितने मेंबर्स हैं, और एक चीज बता देना आसियान कब फॉर्म हुआ ये पढ़ लेना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, who is the current head of ASEAN, ये तीन क्वेश्चन है, जोड़ लेना बस, और कुछ नहीं करना। मेरे लिए कर लेना, मेरे लिए मत करना, अपने लिए ही करना है ना, CLAT तुम्हें देना है। चलिए, East ASEAN summit is a member, 54% of world population है, 58, 18 कंट्री इतने तो होंगे, ये क्वेश्चन आएगा भी नहीं। सिक्स प्रायोरिटी एरियाज कौन कौन से हैं इनके? एनवायरमेंट, एनर्जी है, education, finance, global health, natural disaster and ASEAN connectivity. ये आसियान काम भी नहीं कर रहा है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बारे में चल भी रहा है कि आसियान के जो गोल्स हैं वो अचीव नहीं हो पाए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं electoral bonds, my favourite topic of the day, declare कर दो माय फेवरेट टॉपिक। क्यों देखते हैं माय फेवरेट क्यों है ये टॉपिक ऑफ द डे, देखते हैं। जब इलेक्टोरल बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इलेक्शन कमीशन को देखेंगे। इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल होता है 324। एक होता है chief election commissioner, three member body होती है और इसके दो भाई भाई होते हैं ईसी, जिनका काम होता है इलेक्शन करवाना, है ना। आप कुछ नहीं करिएगा, इनका नाम बता दीजिएगा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, राइट। ये एक <clears throat> बेसिक फंडा हो गया जो पता होना चाहिए। चलिए अब देखते हैं कहाँ से टॉपिक मैं कनेक्ट करना चाह रहा हूँ। ये है पॉलिटिक्स पे, ये थोड़ा सा पॉलिटिक्स पे ले जाते हैं। टेंथ शेड्यूल का नाम सुना है आप लोगों ने? टेंथ शेड्यूल, टेंथ शेड्यूल में क्या लिखा है? आया राम गया राम। तो सर आया राम गया राम तो नहीं लिखा है टेंथ शेड्यूल में, बिल्कुल नहीं लिखा है, आई एग्री विद यू। एक केस आया था बहुत पहले नाइनटीन एटीज़ के टाइम पे, <clears throat> राइट। उस केस में ये कहा गया कि सर जो आप पॉलिटिकल पार्टीज ऐसे जो पार्टी बदल लेते हैं ना, पार्टी दल बदलना, राइट, पार्टी बदल लेते हैं तो उसमें क्या होता है, जो डेमोक्रेसी का मैंडेट है वो कमज़ोर होता है। जैसे आपने चुना बीजेपी के किसी कैंडिडेट को अपने जगह से, ठीक है, वो इलेक्शन के बाद वो चला गया कांग्रेस में, और आपने तो किसको वोट दिया था, क्योंकि वो बीजेपी में, वो बीजेपी की आइडियोलॉजी से कनेक्ट करा, that's why you voted for him. अब वो चला गया कांग्रेस में, तो आपके साथ तो धोखा हुआ ना, it is abuse of democratic process. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा बात तो सही है, और केस का नाम था किहोतो होलोहोन। केस का नाम था किहोतो होलोहोन। कनेक्ट होकर रहना है, 1980 में है, 2022 में लाके छोड़ूँगा, टेंशन मत लो। टेंथ शेड्यूल किहोतो होलोहोन का केस हुआ, इसमें ये चीज डिवाइड हुआ कि भाई जब one third of the party जाएगी तभी आप मूव कर सकते हैं, ये रूल आ गया, ठीक है। महाराष्ट्र में क्या हुआ अभी रिसेंटली, अब हो गया बीच का काम खत्म। महाराष्ट्र में क्या हुआ कि शिवसेना के कुछ, कुछ क्या बहुत सारे लीडर्स, जो आप लोगों ने इंसिडेंट सुना हो कि आसाम में रह रहे हैं, फाइव स्टार होटल में रह रहे हैं, उन लोगों ने बीजेपी ज्वाइन कर ली, राइट। महाराष्ट्र के सीएम कौन है बता दीजिएगा, शिंदे साहब है बेसिकली, बताने का ही है, तो वैसे भी डेली वो न्यूज़ में रहते ही हैं। तो अब इनके बीच एक इशू हो गया कि उन्होंने कहा, शिंदे साहब ने कहा कि शिवसेना असली हम है, अब मैं तुम्हें ला रहा हूँ पॉलिटिकल पे, पॉलिटिक्स पे। अब पॉलिटिक्स के किस सेक्शन पे लाया जा रहा है आपको, तो पॉलिटिकल साइन, पॉलिटिकल साइन अभी बस फैक्ट फैक्ट समझ लेना है, and I will discuss those facts later on also. Political sign पे ला रहे हैं हम आपको। टेंथ शेड्यूल समझ गए, कियोतो होलोवन समझ गए, वन थर्ड का कॉन्सेप्ट समझ गए। अब आते हैं महाराष्ट्र पे, पार्टी बटी शिवसेना दो पार्ट में, दोनों क्लेम शिवसेना और उद्धव ठाकरे, ये जो आपके, सॉरी माय बैड, जो आपके शिंदे साहब है और उद्धव ठाकरे, शिंदे साहब बीजेपी को सपोर्ट करते हैं, उद्धव ठाकरे कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। तो चलिए अब यहाँ अलायंस है बेसिकली कांग्रेस का उनका। तो अब क्या हुआ, उद्धव ठाकरे जी ने कहा कि हम असली शिवसेना है, शिंदे साहब ने कहा कि नहीं हम असली शिवसेना है, दोनों गए सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई बात तो गंभीर है, क्यों गंभीर है भाई, कर लो ना शिवसेना वन टू कर लो, नहीं नहीं ऐसे कैसे। एक चीज होती है पॉलिटिकल साइन, अगर मेरा साइन एक्स है और इसके दो पार्ट हो जाते हैं एक्स वन और एक्स टू, लोगों को कंफ्यूजन नहीं होगा। तो वो कह रहे हैं नहीं हम हैं असली एक्स, तुम नहीं हो असली एक्स। तो सिर्फ तो कोर्ट ने कहा कि रुको हम कुछ करते हैं प्रबंध, तुम चिंता मत करो। इलेक्शन कमीशन को बोला कि भाई इनका कुछ हो सकता है, कुछ पॉसिबिलिटी है इनके लिए, हाँ बिल्कुल है, एक काम करो पॉलिटिकल साइन को ना भेज दो इलेक्शन कमीशन के पास। इलेक्शन कमीशन का नाम अभी तक आप लोग बता दिए होंगे आई गेस। इलेक्शन कमीशन के पास ले जाओ, वो देखेगा कमिश्नर, मैं क्यों देखूं, ये तो पॉलिटिक्स की बात है, वही देखेगा। 324 आर्टिकल 324। इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि रुको हम करते हैं प्रबंध तुम्हारा, अभी एक्स के नाम के ऊपर हम स्टे लगा देंगे।
अभी न तुम्हारा न मेरा, किसी का सुर नहीं मिलेगा, मिले ना सुर मेरा ना तुम्हारा। अभी रुक जाओ, उनको डिसाइड करने दो पहले कौन है, इसका ये साइन बिलोंग करता है, ये क्या शिवसेना का साइन है या उद्धव ठाकरे, ये शिंदे का साइन है या फिर उद्धव ठाकरे का साइन है। ये थी पूरी स्टोरी। अब लगा सर ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स कहाँ से आया? देखिए जो पॉलिटिकल पार्टीज को, यहाँ पे एक पार्टीज का पॉइंट डाल देते हैं, थोड़ा समझ लेना and cooperate with me please, please do cooperate, और ये इसको नोट करते जाइएगा, it is very important when it comes to your examination point of view. तो यहाँ करते हैं इसको, please do cooperate today only. ये जो पॉलिटिकल पार्टीज है, पॉलिटिकल पार्टीज जो है ये लेती हैं डोनेशन। तो सर डोनेशन लेती है मतलब डोनेशन लेती है, ये इलेक्शन क्या है इनके पैसों से होता है? नहीं, ये आपका हमारा पैसा होता है। ये जो हेलीकॉप्टर उड़ते हैं, ये जो इतने पंडाल लगते हैं, इतने खर्च होता है, कैसे खर्च होता है? इनको जो बिग जायंट्स हैं, बिग जायंट्स, इससे बहुत सारे टर्म में कैपिटलिस्ट यूज़ किया जाता है कि जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन होते हैं, एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, या फिर जो पैसे वाले लोग होते हैं, ओवरऑल पैसे वाले लोग, वो लोग इनको पैसा देते हैं कि सपोर्ट करने के लिए। ये, ये ओपन बात है, इसमें बोलने में कोई बुराई नहीं है, राइट? कि लोग बोलते भी हैं कि बिजनेसमैन गवर्नमेंट, तो ये completely fine if I am saying that, no kind of offend, right? तो डोनेशन, और आपको ऑफेंड होना भी नहीं चाहिए इन माई ओपिनियन। मैं अभी तक नहीं ऑफेंड होता हूँ यार तुमसे, तो बड़ा ही हूँ ओवरऑल। तो डोनेशन मिलती है पॉलिटिकल पार्टीज को बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से, कंपनी से, बिजनेसमैन से, राइट? तो एक रूलिंग आई सुप्रीम कोर्ट की, आगे हम बात करेंगे केस का नाम क्या है। उन्होंने कहा कि इसके ऊपर ना हम लो, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग नहीं आई, माय बैड, ये ना एक बिल लाए पार्लियामेंट में, और बिल लाने वाला कोई और नहीं, बीजेपी गवर्नमेंट है। इन्होंने कहा कि हम ना इस ल-, पैसे के ऊपर लिमिट लगाएंगे और हम एक कॉन्सेप्ट लेके आएंगे जिसे हम कहेंगे इलेक्टोरल बॉन्ड, जिसे हम कहेंगे इलेक्टोरल बॉन्ड, और उस बॉन्ड में मिनिमम अमाउंट रखेंगे दो हज़ार रुपये, जहां तक वो हो सकता है। और केवल एक ही बैंक है जो वो बॉन्ड इशू करेगा, उस बैंक का नाम है विजय माल्या बैंक, एस बी आई, है ना, एस बी आई नाम होगा उसका, उस बैंक का, उसी से हम ये कराएंगे। पूरी कहानी समझ में आ गई। अगर इलेक्टोरल बॉन्ड अच्छा लगा हो आपको ये टॉपिक, क्योंकि मैंने केवल इलेक्टोरल बॉन्ड पे सीमित नहीं रखा है इस चीज को, इस चीज को कहाँ ले गए, पॉलिटिकल साइन, टेन शेड्यूल, क्योतो होलोन, political parties, donation and electoral bond, सरी साब सरी सभी चीजें बताई है। तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, एक थम्स अप ही काफी है। जैसे आप लोगों ने कल बहुत पॉजिटिवली रिस्पॉन्स किया रिगार्डिंग दैट केस, राइट, जो कल हम लोगों ने दुलकर साहब का केस पढ़ा भी, तो बताया आप लोगों ने, बहुत अच्छा लगा ये कमेंट देख करके, एंड इट इज वेरी मोटिवेटिंग किया, यू पीपल मोटिवेट्स मी। यहाँ सर इसको थोड़ा और डिटेल में जा सकते हैं, तो इलेक्टोरल बॉन्ड डिटेल में जा सकते हैं, और ये मेरे माइंड में था भी, तो ये मैंने आपको एक स्टोरी बता दी। चलिए इसको डिलीट किए बिना आगे पढ़ते हैं थोड़ा सा। How an electoral bond works, ये काम कैसे करता है, ये कहानी समझ गए, पैसे आ गए, अब ये काम कैसे करेगा।
Notified banks are chosen. कौन सी नोटिफाइड बैंक है यहाँ पर? एसबीआई। ये पूरी कहानी चलेगी, स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं हट ही जाता हूँ। Take the screenshot and it will help you a lot, a lot it will help you in GK section और legal section. The notified bank issues electoral bonds. Bond देखो क्या करते हैं, जैसे मान लो कि मैं एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूँ and I want to donate a political party named Y, उसको मैं एक करोड़ रुपए दान देना चाहता हूँ। आप आगे आओगे तो मेरा काम कर देना, नहीं तो समझ जाओ, ठीक है। <laughs> तो एक वाई पॉलिटिकल पार्टी है जिसको मैंने वन सी आर डोनेट कर दी, ठीक है, डोनेट कर दिया, अच्छी बात है। तो क्या बताना चाह रहा हूँ, पैसे वाले हो? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं बताना चाह रहा हूँ। ये क्या होगा, मैंने उस पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट किया, मुझे ये डोनेट करना है, तो हम जाएँगे एसबीआई के पास कि मालिक बॉन्ड इशू कर दो यार एक करोड़ का। उन्होंने कहा कि एक करोड़ का, अगर पॉलिटिक या तो आरटीई फाइल कर दो, तुम लोग भाई पागल आदमी हो, बाहर पता चल जाएगा कि तुमने इतना पैसा दिया है, मजाक चल रहा है, तो ये तो केस वेस हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट में और जनता आक्रोशित हो जाएगी, एक एक करोड़ रुपए ले रहे हो खर्च करने के लिए केवल अपने पंडाल में और डीजे में, है ना। तो ये क्या क्या बॉन्ड ने कहा कि सरकार ने तो बॉन्ड इशू कर दिया था, बैंक ने कहा कि ठीक है टेंशन ना लो, तुम्हारा नाम नहीं आएगा आगे, हम कुछ कर लेंगे। ऐसा इसलिए होता है, थोड़ा सा ना पॉलिटिक्स समझना। अगर मान लो मैंने गवर्नमेंट बनाने के लिए उनको कहा कि तुम मुझसे सात सौ करोड़ रुपए ले जाओ, तुम जीत जाओ कैसे भी करके, इतना इन्फ्लुएंस बनाओ, इतना इन्फ्लुएंस बनाओ, ये जो एडवर्टीजमेंट्स आते हैं टीवी में, पेजेस में, क्यों आते हैं? इन्फ्लुएंस करने के लिए आपको, बट डेमोक्रेसी याद रखनी है, राइट। तो इनका इन्फ्लुएंस करे तो तुम भाई सात सौ करोड़ रुपए ले लो, बस तुम जीत जाओ। मैंने ये कहा तुम जीत जाओ, उन्होंने कहा ठीक है, हम इन्वेस्ट करेंगे इतना कि हम जीत जाएँगे। तो अब क्या होगा, गवर्नमेंट जो पॉलिसीज बनाएगी वो मेरे फेवर में होगी ना, है ना। ये चीज़ें याद रखनी है। डेट्स वाई ये कॉन्सेप्ट बॉन्ड का आया था बेसिकली, वो उसके पीछे का जो मास्टरमाइंड है यही है, जो पॉलिटिक्स की बात करेगा। आप लोगों को पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है नहीं भी है फिर भी देखो समझने में आसानी होगी इलेक्टोरल बॉन्ड। तो द नोटिफाइड बैंक क्या है, इलेक्टोरल बॉन्ड इशू करेगी। इलेक्टोरल बॉन्ड इशू करने का मतलब हम गए बैंक के पास, मैंने कहा एक करोड़ का बॉन्ड इशू कर दो बट मेरा नाम नहीं आना चाहिए। बैंक ने कहा ठीक है हम कर देंगे। बैंक ने बॉन्ड इशू कर दिया बिना मेरे नाम के, बेनाम, right. The donor buys an electoral bond using a cheque digital payment. तो डिजिटल पेमेंट है, काला धन तो है नहीं, चेक हो रहा है सर, डिजिटल पेमेंट, कैश कुछ नहीं जा रहा है यहाँ पे, चेक या डिजिटल पेमेंट। आपके लिए क्वेश्चन बनता है कि इलेक्टोरल बॉन्ड में कैसा अमाउंट जाता है, कैश, चेक और डिजिटल पेमेंट, चेक या digital payment. Donor gives the party of his her choice the bond within the specified time frame, दस दिन पंद्रह दिन जितने भी है। The party deposit the bond in an account, the details of which were with the electoral companies commissions. Electoral commission के पास रह जाएगा, जिस भी पार्टी की है उसके पास ही रहेगा और किसी के पास नहीं रहेगा। ये हो गया, this is the way electoral bond works. इतना डिटेल में माय फ्रेंड आपको कोई नहीं बताने वाला। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, union government recently told Supreme Court, Supreme Court को यही कहा है कि ये एब्सोल्युटली ट्रांसपेरेंट है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है, राइट। ये सुप्रीम कोर्ट भी जान रहा है बात। The electoral bond system was introduced in 2017।
मिल गया। By way of money bill introducing amendment in the Finance Act and the Representation of People's Act 1951 ही होगा, एक बार चेक कर लेना। रिप्रेजेंटेशन ऑफ आरपीए 1951 में ही आया था, तो आरपीए और फाइनेंस एक्ट में अमेंड करके मनी बिल के तौर पे इसको पास करवाया गया था 2017 में, और आधार कार्ड भी आपको मनी बिल की तरह से पास हुआ था। इंप्लीमेंट 2018, तो मोदी जी के रिजाइन में सब कुछ हो रहा है कहानी, 2017 में आया, 2018 में इंप्लीमेंट हो गया। Electoral bonds are issued multiples of हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़। इस तरह क्वेश्चन CLAT ने डाले, पढ़ लेना यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, और अब मैं आपको लाइटली ले जाऊंगा क्योंकि we have discussed a lot on electoral bonds, political parties and those, uh, 10 schedule. State Bank of India is only authorised bank, पहले बता दिया। Buyers can donate the bond to a party of their choice and the bond have to be chased by the party. ये कैश का मतलब होता है वो कैश करा लेना बॉन्ड का, ठीक है। 15 दिन के अंदर, वो डेट देखा था कि within specified period of time no payment shall be made by political party, ये 15 दिन के बाद नहीं होगा। Eligible political parties are allotted a verified account by the Election Commission of India, कि इसमें ही आप पैसे लोगे बॉन्ड के। Buyers of the bond have to submit full KYC details at the time of buying. However, the beneficiary political party is not required to remove the identity that has given in the bonds. देख लिया है ये मैंने 1 करोड़ रुपए दिया, मैंने कहा इस, वो कहानी नहीं थी, वो कहानी नहीं थी जो अभी बात कर रहे थे हम, वो एक कॉन्सेप्ट था जो मैं आपको समझाना चाह रहा था in the very simple and lucid language. Electoral bond clear हो गया, वो जरूर से कमेंट करिएगा, बिकॉज ये मैंने पता नहीं कहाँ से ये आइडिया मेरे पास आया कि फैक्ट्स पे नहीं जाते, थोड़ी बातें करते हैं तो अच्छे समझ में आएगा। यही सारी चीजें मैंने अभी जस्ट बताई और यही सारी चीजें यहाँ पर भी है। 15 दिन का स्पेसिफाइड टाइम वो सुन लोगे तो वैसे ही क्लियर हो जाएगा। एसबीआई, फिर उनका आपको आइडेंटिटी बताई, मेरी कहानी याद रखना, ठीक है। वो 1 करोड़ रुपए मैंने दिए, मैंने कहा अरे मेरा नाम नहीं आना चाहिए, बैंक जो कर लो। उन्होंने कहा नहीं आया तो हम टेंशन, हम बैठे, हमें सब आता है, हम करेंगे तुम्हारी काम, ठीक है। तो ये आइडेंटिटी रिवील नहीं होती जनरल। अब सुनो ना, आइडेंटिटी क्यों रिवील नहीं होती, मैंने क्यों बताया आइडेंटिटी रिवील नहीं होती, क्योंकि अगर मैंने सबसे ज्यादा अमाउंट दिया तो पॉलिटिकल पार्टीज मेरे फेवर में काम करेगी, तो वो दिखेगा, इसलिए ये आइडेंटिटी रिवील नहीं की जाती है। Eligibility, electoral bonds can be purchased by a person who is a citizen of India, right, or a company incorporated established in India. Only political parties registered under section 29A of RPI 1951, yes, RPI 1951 are eligible to receive. Further, in order to eligible, the party must have secured at least 1% of the votes filed in the most recent Lok Sabha state elections. तो ये बातें की गई है कि कौन बॉन्ड दे सकता है, कौन बॉन्ड ले सकता है। लास्ट वाला जो है बॉन्ड ले सकता है और शुरुआत के दो बॉन्ड ले सक-, दे सकते हैं, ठीक है।
Duration of availability, the bonds are available for purchase of period of 10 days each in the beginning of the quarter. और क्वार्टर के मंथ जरूर से याद रखना, जनवरी, अप्रैल, जुलाई एंड अक्टूबर, और 10 दिन शुरुआत के 10 दिन। The additional period 30 days shall be specified by the central government in the year of Lok Sabha elections. तो राज्यसभा में नहीं होता ये चीज, वो होगा भी नहीं ना, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है उसमें। However there have been some occasions when the government have devised from the specified schedule of, ये आप छोड़ सकते हो, ये आप ये याद रखना बस, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये क्वार्टर याद रखना, जनवरी, अप्रैल, जुलाई एंड अक्टूबर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इलेक्शन सिंबल्स। तो सर ये क्यों लाए हो बीच में शिवसेना, याद रखना पॉलिटिकल पार्टीज, मैंने पर्पसफुली कनेक्ट किया है उस चीज को। शिवसेना का जो डिबेट चल रहा है ना, पार्ट 1 पार्ट 2, शिवसेना 1 शिवसेना 2, तो इसीलिए इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये कोई यूज नहीं करेगा। हाथी मेरे साथ ही बसपा का है ना, ये lotus Bharatiya Janata Party, corn Communist Party, clock National Congress Party, ये हाथ था ना इनका इंडियन नेशनल कांग्रेस, और ये सिकल कम्युनिस्ट पार्टी माओ, ये जो माओ के फॉलोअर्स होते हैं माओइस्ट, ये इंडिपेंडेंस के टाइम पे बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते थे। तो ये चीज़ें देख लेना, लाल सलाम का जो चलता है तो फैक्शन जो है एक प्रॉपर, तो ये इलेक्शन सिंबल के बारे में इस पे, इस पे काम नहीं करना, ठीक है। इलेक्शन सिंबल मैं बताऊंगा अभी क्या पढ़ना है इसमें। ये शिवसेना का जो है ये सुप्रीम कोर्ट में एक इशू भी चल रहा है, तो आगे कुछ आएगा, I will tell you. Election symbols and I am purposefully revising this और रीडिंग दिस बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि CLAT आपको पहले सैंपल पेपर में सरप्राइज कर चुका है। 1968 के ऑर्डर के तहत अलॉट होते हैं ये। 1960 में पहली बार इस चीज को लाया गया था to regulate reserve and allotment of electoral supervision through a parliament, that is the symbol order, right. कुछ सोचो ना, अगर कोई पार्टी नहीं होगी, कोई सिंबल नहीं होगा तो प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। और सर 1960 में ही क्यों हुआ, उससे पहले क्यों नहीं हुआ? अरे उससे पहले तो पार्टी नहीं थी, उससे पहले तो पूरी प्रॉपर पार्टी नहीं थी, कांग्रेस पार्टी की रिजीम थी। 1960 के बाद ही पार्टी का इवोल्यूशन शुरू हुआ है, बहुत सारी पार्टीज आना शुरू। ये तो पहले क्या होता था, कुछ भी नाम चल रहा है, सबका नाम कांग्रेस, नेहरू साहब। तो जैसे जैसे इवॉल्व होगी वैसी वैसी चीजें आएंगी, राइट। तो ये इलेक्शन सिंबल्स का याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, election symbols reservation and allotment order 1968 para 15 बोलता है कि revival groups और sections of a recognised political party staking claim to its name and symbol. ये अभी यही वाला चीज नोटिस में चल रहा है कि sir election commission by an order उसको रोक सकता है। इलेक्शन कमीशन ही एक इशू है जो इसकी वैलिडिटी को डिसाइड करेगा, जो अभी चल रहा है, that is the issue of Shiv Sena, right. और सुप्रीम कोर्ट में केस भी गया था Sadiq Ali and another versus election commission of India 1971, जिसमें ये कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन के पास ही अथॉरिटी है इस चीज की और किसी की नहीं। तो मैंने क्या कहा स्टार्टिंग में, सुप्रीम कोर्ट ने कहा इलेक्शन कमीशन को लेके जाओ, इलेक्शन कमीशन ने कहा ठीक है। चलिए, what not to miss, do not ignore the role of women in the livestock farmer, India deep tech in the case of strategic fund. एक बार देख लेना इंग्लिश के लिए, प्लीज देख लेना यार, राइट। और ये इलेक्शन कमीशन वाला जरूर से देखना because it is, it was my favourite topic. और कमेंट करके बताइएगा was I able to cover each and everything, जितना रिक्वायर्ड है आपको। एक thumbs up is enough, thumbs up मतलब सलमान खान वाला thumbs up. Check your learning, ये बताइएगा, ये कल ही हम लोगों ने पढ़ा है, थोड़ा सा लॉजिक लगाना मिल जाएगा।
Indian Space Research Organisation ये कल ही पढ़ा है, sorry my bad. Third is thirty six national games, इसको दस दिन पहले पढ़ा था हम लोगों ने। Fourth one ninety five member of Interpol, बहुत बार इंटरपोल गरुड़ भी पढ़ा, इंटरपोल के बारे में बहुत कुछ देखा है। फिफ्थ ईस्ट एशिया समिट के रिगार्डिंग है जो आज ही हम लोगों ने पढ़ा। आंसर्स नहीं मिलेंगे, आंसर्स केवल इसका मिलेगा आपको ईस्ट एशिया समिट के बी, राइट। और भी क्वेश्चंस है, सबके आंसर्स करिए और बताइएगा कैसा लगा आपको सेशन और पॉलिटिकल पार्टी का specially, because that is very important topic, news में है, आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हो, क्योंकि आज के न्यूज में उठाना एक फर्स्ट पेज पे आई गेस, या इस साइड पे जाके नीचे में थोड़ा सा एक सेक्शन दिया हुआ है, उसको पढ़ना। और पहले भी बहुत बार आर्टिकल्स आए हैं पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर जिन्होंने आप लोगों ने इग्नोर किया है, राइट। एंड आई वांटेड, वो मैंने इग्नोर नहीं किया था, मैंने पर्पसफुली उस टाइम डिस्कस नहीं किया था because I was waiting for something. And ये इंपॉर्टेंट तब तक और हो जाता है जब हम बात करते हैं Himachal Pradesh election, Gujarat election, important हो जाता है। एक बार पढ़ लीजिएगा। Thank you, that's all from my side.